Question number 14, दिया हुआ है, sin 30 degree, minus ka sin 90 degree, plus ka 2 cos 0 degree, और by में यहाँ पर है आपका, 10 30 degree into 10 60 degree, लेकिए sin 30 degree का है 1 by 2, sin 90 degree का आपको पता ही है, 1 होता है, और plus में 2, cos 90 का 1, cos 0 का 1, 10 30 का 1 by root 3, और 10 60 का हो जाएगा root 3, यह root 3 से root 3 cancel, उपर 1 by 2, minus 1 plus 2, और by में यहाँ निचे 1, 1 से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उपर देखिए 1 by 2, और plus का 1, LCM लेकिए से जोड़ देंगे, 3 by 2, एंसर आजाएगा, समझ गए?